मध्य पर्देश के मनावर थाने की पुलिस चोकी बाका नेर में वीती रात्री चोरों ने शिक्षक के सुने मकान से चोरी की घटना को अंजाम दिया शातिर बदमाशों ने लाखों के सोने चादी के अभूशन 35,000 की नगदी सहित अन्य सामान पर हाथ साफ किया चोरी की घटना के समय परिजन रिष्टेदारों के यहाँ शादी में गए हुए थे जब परिजन रात्री घर पहुचे तो घर का दर्वाजा खुला मिला और घर का सामान बिखरा पड़ा था जिसके बाद परिजनों ने पूलिस को इसकी सूचना दी सुचना के बाद पूलिस वो फिंगर पिंट एक्सपर्ट की टीम ने पहुँच कर मामले की जाश शुरूई मनावर ससमधाता दिनेश पटेल की रिपोर्ट मैं जितन कुमा शर्मा बाकानेर से और शिश्यमंदी के पास निवास करता हूँ और हम लोग शादी में गए थे और धाई बजे दो बज के दस मिनट पर यहां पर हम आए और द्वार तूटा हुआ था ताला भी तूटा हुआ था और जैसे अंदर प्रवेश किया गोद्रेज की ताले तूटे वे थे और विस्तर पेटी हां उसमें गोल्ड जो था गोल्ड था जुमकियां थी दो तिन हार थे यह पांच शे लाक लाक नगद पैंतिसार के लगभग था और समय हमने थाने पे सो नमबर फोन किया तो इस टाब से थाने से यह चोकी से और उन्होंने कहा कि वही इसको सुबह अपन कोई हाथ नहीं लगाए और आभी लहार से भी टीम आई और फिंगर प्रिंट लिए हैं और आज सुबह रिपोर्ट दर्ज करेज़ मेरा नाम संजे धुर भी है मैं चोकी प्रभारि के पत पर बाकानेर चोकी पर पदस्त हूँ जाय चोरी चृकली कर महला है बाकानेर में सरमाजी के मकान में और फर्यादी के aloजार पैतीफियार की चोरी हुई है और कुछ गहने सुने चांदी के चोरी हुए यह घर में सुने मकान देखकर चोरों ने घर का जो नकुचा है उसे तोड़ दिया है और अंदर उन्हें चोड़ी के नकब जनी के तौर पे जाज हमें जैसी सुचना मिली की घर में चोरी हुई है हमने FSL टीम को सुचित किया जो की मौके पर आदे घंटे में पहुच गया और उन्हेंने अपनी जो कारवाई है उन्हें पूरी करके अभी गया है कुई समय पहले और बाकी आगे कारवाई हम करेंगे और दीने के लिए बाल इकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइख शेर और सुच्क्राइब करेंगे थाने वाल